Hello friends, welcome to ssc coaching center. दोस्तों, आज के वीडियो में हम reasoning के कुछ क्वेश्चन लेकर के आए हैं जो कि परीक्षा में बहुत इंपॉर्टेंट काम करेंगे। इसी तरीके के प्रश्न जब परीक्षा में आ जाते हैं तो आप नहीं कर पाते हो। मैं वही क्लियर कराना चाहता हूं कि परीक्षा में जो प्रश्न आते हैं उनको कैसे किया जाता है। आप बहुत सारे क्वेश्चन करते हो, हजारों क्वेश्चन आपने नंबर एनालॉजी के कर लिए, लेकिन ये नहीं पता कि किस टाइप के क्वेश्चन परीक्षा में आएंगे। आप हमारे वीडियोस को देख रहे हो तो समझ लीजिए इसी टाइप के आएंगे। स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल, डी ई का रिलेशन 10 से है, एच आई का रिलेशन किस संख्या से रहेगा? देखिएगा, अगर मैं इस डी की बात करूं तो अल्फाबेट डी कितने नंबर पे आता है आपको अच्छे से पता है, 4 नंबर पे आता है। ए बी सी डी 4 नंबर पे आता है। और ई कितने नंबर पे आता है? ई आता है आपका 5 नंबर पे। ठीक है, दोनों आपने लिख लिए इनका नंबर। अब इन दोनों का आपस में आप मल्टीप्लाई करेंगे तो 4 का 5 से मल्टीप्लाई करने पर 20 आएगा, लेकिन आपको चाहिए 10। आया कितना है 20, आपको चाहिए 10। तो 10 बनाने के लिए क्या करेंगे, अगर आप इस 20 में 2 से डिवाइड करते हैं तो 10 बार में डिवाइड होगा और इस तरीके से आपको 10 मिल जाएगा। सेम लॉजिक लगाना है यहां पे। एच कितने नंबर पे आता है? 8 नंबर पे आता है। आई आपका 9 नंबर पे आता है। दोनों का मल्टीप्लाई कर देना है। 8 का 9 से मल्टीप्लाई करेंगे 72 हो जाएगा। ठीक है, मल्टीप्लाई करने के बाद जो संख्या आई थी उसमें 2 से डिवाइड किया है तो यहां पे भी 2 से डिवाइड करेंगे। ठीक है, चलिए कर दो। 2 से डिवाइड करेंगे कितनी बार में डिवाइड हो जाएगा? 36 बार में डिवाइड हो जाएगा। इसका मतलब क्या है कि यहां पे जो संख्या आएगी वो 36 होगी। चलिए ऑप्शन में देखिए 36 है या नहीं। 36 आपके सी ऑप्शन में दिया गया। यह प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आसानी से सभी को समझ में आ गया, किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला सवाल है 5 7 25 49 125 और क्वेश्चन मार्क। नंबर सीरीज का ये वो क्वेश्चन है जो बहुत बार एग्जाम में आ चुका है, बहुत बार। बच्चा पकड़ नहीं पाता कि क्या लॉजिक है इसका, क्योंकि बच्चा क्या करता है कि इसमें पहले 2 जोड़ेगा 7, फिर यहां तो बहुत ज्यादा जोड़ना पड़ रहा है, फिर यहां पे बहुत ज्यादा, फिर यहां पे और भी ज्यादा जोड़ना पड़ रहा है। जोड़ के नहीं आएगा, अंतर करके नहीं आएगा। ठीक है, अब यहां पे आपको एक हिंट यहां पे मिल रहा है। हिंट पकड़िए, पहले हिंट पकड़ा करो। हिंट क्या है? हिंट आपको यह मिल रहा है कि ये आपके पास 5 का स्क्वायर है और ये आपके पास क्या है, 7 का स्क्वायर है, और ये आपके पास क्या है, 5 का क्यूब है। कुछ समझ में आया? 5 का स्क्वायर, 7 का स्क्वायर, 5 का क्यूब, तो आगे 7 का क्यूब आना चाहिए क्या भाई? आगे क्या 7 का क्यूब आना चाहिए? पहले ये 5 और 7 बचे, इसको तो देख लो। 5 की पावर 2, 7 की पावर 2, 5 की पावर 3, 7 की पावर 3, और ये क्या है 5 की पावर 1 और ये क्या है 7 की पावर 1।
समझ में आ गया होगा अब। अब परेशानी वाली बात खत्म हो गई। यहां पे पांच की पावर एक, सात की पावर एक, पांच की पावर दो, सात की पावर दो, पांच की पावर तीन, सात की पावर तीन। यहां इसका मतलब है कि यहां पे सात की पावर तीन आएगा और सात की पावर तीन का मान क्या होता है भाई? सात की पावर तीन का मान होता है तीन सौ तैंतालीस, और जो कि हमारे डी ऑप्शन में है। यह बिल्कुल सही जवाब है। पता चल गया किस तरीके से सॉल्व करेंगे। पहले तो पावर आपको एक दिया है, पांच की पावर एक, सात की पावर एक, फिर पांच की पावर दो, सात की पावर दो, फिर पांच की पावर तीन, सात की पावर तीन, फिर आगे चलता तो पांच की पावर चार, सात की पावर चार, इस तरीके से आगे चलता जाता। चलिए अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला सवाल है नौ सत्ताईस, बाद में दोनों ही जगह पे क्वेश्चन मार्क है। ठीक है, चलिए यहां पे क्या हो रहा है, एक तो तरीका यह कि अगर आप नौ का मल्टीप्लाई तीन से करें तो सत्ताईस हो जाएगा, तो यहां पे जो संख्या रहेगी उसका मल्टीप्लाई अगर आप तीन से करेंगे तो यह संख्या मिलनी चाहिए, लेकिन ऐसा किसी भी ऑप्शन में नहीं है। पांच का मल्टीप्लाई तीन से करूंगा पंद्रह, लेकिन एक सौ पच्चीस है। आठ त्रिक का चौबीस, ये भी नहीं होगा, पंद्रह त्रिक का पैंतालीस, ये भी नहीं होगा, और ये भी नहीं होगा। तो तीन से मल्टीप्लाई वाला तरीका तो गलत साबित हो गया, उससे हल नहीं होगा। दूसरा तरीका क्या, उसे पहचानिए। ये आपके पास क्या है, नौ। नौ क्या होता है, तीन का स्क्वायर, और ये क्या है सत्ताईस, ये होता है तीन की पावर तीन। तो यहां पे जो संख्या आएंगी वो सेम संख्या, देखिए तीन और तीन सेम संख्या का स्क्वायर और सेम संख्या का क्यूब। ठीक है, अब यहां पे देख लीजिए कि यहां पे जो नौ आया है तीन का स्क्वायर होता है, यानी कि पहली संख्या है वो स्क्वायर में होनी चाहिए। लेकिन मुझे इतना पता है कि पांच पहली संख्या किसी भी संख्या का स्क्वायर नहीं होती, आठ भी किसी संख्या का स्क्वायर नहीं है पहली, पंद्रह भी किसी संख्या का स्क्वायर नहीं होता, लेकिन इक्यासी होता है। इक्यासी की अगर मैं बात करूं तो नौ का स्क्वायर और सात सौ उनतीस की अगर मैं बात करूं तो नौ का क्यूब। तो देखिए बेस मेरा समान है तीन तीन, यहां पे नौ और नौ। ठीक है, तो ये क्लियर हो गया ना, डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्या हो जाएगा, नौ का स्क्वायर और नौ का क्यूब, बेस समान है तीन तीन, यहां भी बेस समान हो गया नौ नौ, स्क्वायर क्यूब स्क्वायर क्यूब। तो मेरा डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। आप देखेंगे अगला प्रश्न। अगला सवाल बहुत अच्छा होने वाला है, बहुत बढ़िया सवाल रहेगा, क्योंकि आपके पास अठारह नौ इक्यासी, तेईस आठ क्वेश्चन मार्क और चौबीस सात तिरानवे, ये सवाल आपके पास दिया गया। देखिए हम यहां पे करेंगे क्या भाई, करना क्या है हमें कि ऊपर वाली जो संख्या है, ऊपर वाली जो संख्या उनको हम क्या करते हैं, जोड़ देते हैं। ऊपर वाली संख्या को क्या करेंगे, जोड़ देंगे। अगर मैं अठारह और नौ को जोड़ूंगा तो सत्ताईस मुझे मिलेगा, क्योंकि मुझे नीचे वाली संख्या फाइंड करनी है तो मैं पहले यही सोचूंगा कि ये नीचे वाली संख्या कैसे आई, ये नीचे वाली संख्या कैसे आई, तभी तो ये नीचे वाली फाइंड करूंगा। तो नीचे वाली फाइंड करने के लिए मुझे ऊपर वाली संख्याओं का कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। तो मैं क्या कर रहा हूं, पहले इनको जोड़ लेता हूं। सत्ताईस मुझको जोड़ने से मिल गया। अगर मैं सत्ताईस का मल्टीप्लाई तीन से करता हूं तो मुझे इक्यासी मिल रहा है, ये वाली संख्या मिल रही है। सेम लॉजिक यहां पे अगर लग गया तो फिर यहां पे भी लगेगा। जोड़िए भाई, यहां पे मैं जोड़ूंगा चौबीस और सात को अगर मैं जोड़ूंगा तो इकतीस हो, और इकतीस का मल्टीप्लाई अगर तीन से करूंगा, क्योंकि यहां तीन से किया तो यहां भी तीन से, तिरानवे होता है। इकतीस का मल्टीप्लाई तीन से करने पे तिरानवे, मुझे यहां तिरानवे ही दिया गया। दोनों जगह लॉजिक लग गया तो वही यहां पे लगेगा। अब जोड़ लो इन दोनों को, तेईस और आठ को अगर आप जोड़ेंगे तो इकतीस होता है, और मल्टीप्लाई इसका भी तीन से आप करेंगे तो तिरानवे होता है, यानी कि तिरानवे आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही। समझ में आ गया ना सभी को? चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है छह, पच्चीस, बासठ, एक सौ तेईस, दो सौ चौदह। संख्याओं को मैं देख रहा हूं बढ़ बहुत जल्दी रही हैं, बहुत स्पीड से बढ़ रही है संख्या, देख लीजिए। और यहां पे ऐसा भी नहीं दिखाई दे रहा मुझे कि स्क्वायर में चल रही हो या क्यूब में चल रही हो संख्या, ऐसा नजर तो नहीं आ रहा कि कोई भी संख्या स्क्वायर या क्यूब में नहीं है। अगर मैं इस पच्चीस को देखूंगा ये जरूर पांच का स्क्वायर है, लेकिन बाद बाकी का कोई संख्या स्क्वायर या क्यूब में नहीं है। लेकिन छह आपको कैसे मिलेगा? अगर आप दो की पावर तीन करते हैं तो आठ होता है, और उसमें से आप माइनस दो करेंगे तो छह मिलेगा। दो की पावर तीन का मान आठ, उसमें से आप माइनस दो करेंगे तो आपको छह मिलेगा। ठीक है, ऐसे ही ये पच्चीस आपको कैसे मिलेगा? अगर आप तीन की पावर तीन करते हैं और माइनस उसमें से दो करते हैं तो तीन की पावर तीन का मान सत्ताईस होता है, माइनस उसमें से दो करेंगे तो आपको पच्चीस मिलेगा। ठीक है, अब ये बासठ, अब चार की पावर तीन करो, ठीक है, चार की पावर तीन करो, उसमें से माइनस दो करो, चार की पावर तीन का मान चौसठ और माइनस उसमें से दो करोगे आप तो बासठ। सही चल रहे हैं बिल्कुल। अब चार के बाद पांच का क्यूब करो भाई और माइनस दो करो, पांच का क्यूब होता है एक सौ पच्चीस और माइनस कर दो इसमें से दो तो हो जाएगा एक सौ तेईस। अब पांच के बाद किसकी बारी? छह की बारी, छह का क्यूब करो, माइनस का दो करो, छह का क्यूब होता है दो सौ सोलह, माइनस कर देंगे दो तो ये हो जाएगा आपका दो सौ चौदह। अब छह के बाद किसकी बारी आएगी? सात की, यानी कि सात का क्यूब करो, माइनस दो करो, सात का क्यूब तीन सौ तैतालीस होता है और माइनस उसमें से कर दो दो तो ये हो जाएगा तीन सौ इकतालीस। ये आपके सवाल का सही जवाब हो जाएगा तीन सौ इकतालीस, जो कि बी ऑप्शन में दिया गया है। ये बिल्कुल सही जवाब है। तो किस तरीके से सीरीज चल रही है आपको समझ में आ गया। इसी टाइप से और भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, कभी यहां पे माइनस करवाएगा तो कभी हो सकता है प्लस करके भी आए। ठीक है, चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, यदि एच आई डी ई बराबर चौदह सौ चालीस है तो डब्ल्यू आई डी ई क्या होगा? अच्छा सवाल दिया गया है। इसका यह है, चलिए मैं लिख लेता हूं, एच I D E, इसका संबंध 1440 से है, जबकि एच I D E को मैं अल्फाबेट में नंबर करूंगा तो मुझे यह पता है कि एच मेरा 8 नंबर पे आता है, आई मेरा 9 नंबर पे आता है, डी 4 नंबर पे आता है और ई मेरा 5 नंबर पे आता है। इतना क्लियर है। और यहां पे इनको मैंने नंबरिंग जब कर लिया तो इससे 1440 कैसे बनेगा भाई? 1440 तो बड़ी संख्या है, इन सभी का मैं क्या करूं, मल्टीप्लाई कर देता हूं। ठीक है, सभी का मैं क्या करता हूं, मल्टीप्लाई। तो चार पंजे बीस हो जाएगा, ये आठ निम बहत्तर हो जाएगा और 20 का 72 से मल्टीप्लाई कर दो तो 72 का 2 से करेंगे, 72 का 2 से करेंगे 144 और एक ही जीरो आ जाएगा 1440। कितना था 1440, आया कितना 1440, वही आ गया। कैसे आया हमको पता लग गया, मल्टीप्लाई हो रहा सबका। वही रिलेशन यहां लगा देना, डब्ल्यू I D E, ठीक है, W I D E, W कितने पे आता है, 23 नंबर पे आता है, आई 9 पे आता है, डी 4 पे आता है और ई 5 पे। सभी का आपस में आपको मल्टीप्लाई करना रहेगा। कर दो भाई, चार पंचे बीस हो जाएगा इनका मल्टीप्लाई, 20 हो गया। अब 23 का 9 का कर लो पहले, 9 त्रिक का 27 का 7 कैरी का 2, 9 दुने का 18 कैरी का 2 20, ये हो गया। अब इनका भी आपस में कर दो भाई, पहले मैंने दो संख्या का कर लिया, पहले दो संख्या कर लिया, अब इनका आपस में कर लो। ठीक है, ये जीरो आ जाएगा लास्ट में, दो सत्ते चौदह का चार कैरी का वन, दो का जीरो में करेंगे जीरो, जो कैरी का वन था वही आ जाएगा, दो दुने का चार, इकतालीस चालीस। ये आपके सवाल का सही जवाब हो गया, इकतालीस चालीस मुझे सी ऑप्शन में नजर आ रहा है, ये सवाल का सही जवाब है। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है, ये रहा मिसिंग नंबर, यहां कौन सी संख्या आएगी ये बताना है। तीन छह आठ पांच आठ चार चार सात क्वेश्चन मार्क। या तो प्रश्न को आप ऐसे सॉल्व करेंगे ऐसे, या प्रश्न को आप ऐसे सॉल्व करेंगे ऐसे, ठीक है, नीचे की तरफ। अब देखिए अगर मैं ऐसे सॉल्व करता हूं तो तीन और छह से आठ मेरा नहीं बन पा रहा। अगर मैं तीन और छह को जोड़ूंगा नौ, माइनस वन करूंगा आठ, पांच आठ को जोड़ूंगा तेरह, माइनस वन करूंगा तो फिर चार नहीं आएगा, ऐसे नहीं बनना। तो फिर मैं नीचे की तरफ बना के देख लेता हूं। चलिए मैं नीचे की तरफ अगर बना के देखता हूं तो ऊपर वाली दोनों संख्याओं को यानी कि तीन को और पांच को अगर मैं जोड़ दूंगा तो आठ आएगा, और आठ को अगर मैं दो से डिवाइड करता हूं तो चार आएगा। ठीक है, चार मुझे मिल गया। ऐसे ऊपर वाली संख्याओं को जोड़ो, छह और आठ चौदह हो जाएगा। अगर इसको भी मैं दो से डिवाइड करता हूं तो सात बार में डिवाइड हो जाएगा, मुझे सात मिल गया। सेम लॉजिक लगाओ, आठ और चार को जोड़ोगे तो बारह, इसको भी दो से डिवाइड करोगे तो छह आ जाएगा, यानी कि क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आ जाएगा आपका, छह आ जाएगा।
पहला ऑप्शन सही जवाब है। दोस्तों वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा है, हमें पता है, तो शेयर और लाइक तो बनता है भाई। शेयर तो उन बच्चों के लिए मैं करवाता हूं जो बेचारे घर पर ही रह के तैयारी कर रहे हैं, कोचिंग तक नहीं जा पा रहे, तो उनको ये सवाल सीखने में मदद कैसे मिलेगी? आप उनके पास तक वीडियो शेयर कर दो, उनकी भी मदद कर दो, ताकि उनको भी अच्छा लगे कि भाई हमारी भी तैयारी घर बैठे बिल्कुल कोचिंग के जैसी हो रही है। ठीक है, और लाइक कर देना हमारी मेहनत के लिए, हमारे वीडियोस के लिए। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।